अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सलाम का जवाब ज़रूर से आप लोग देना, मन में दे दो, कमेंट में मत दो, चलेगा। मैं आपको आज आपके ही सवाल के जवाब देने वाली हूँ और जिन जिन लोगों ने सवाल किए थे उनके नाम भी मैं यहाँ पे लूँगी, आपको यहाँ पे कमेंट भी दिखेगा। उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे, आप अपनी ज़िंदगी में कुछ कर रहे होंगे, अपनी लाइफ में अपने माँ बाप के लिए कुछ कर रहे होंगे। चलिए सबसे पहले वीडियो को लाइक कर देना। हाँ भाई, दिल से, रोज़ा है मेरा, फिर भी मैं वीडियो शूट कर रही हूँ because नहीं, लोगों के लिए करना चाहिए इतना तो। तो फ़िज़ा नाइक करके एक है जिनका एक कमेंट था, मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ, जिनका एक कमेंट था कि पसंद की शादी के बारे में कुछ बताइए, माँ बाप को कैसे मनाया जा सकता है। मैं फ़िज़ा आपको एक छोटी सी बात बताऊँ, पसंद की शादी के ऊपर इस्लाम ने मना नहीं किया है, ना ही तो आ, आप आ, मतलब नहीं कर सकते, ऐसा कुछ भी नहीं है पसंद की शादी पे। हालांकि पसंद की शादी करनी चाहिए, अगर आपको कोई पसंद है, अगर आपने कोई लड़का देखा है अपने लिए, तो आपका हक बनता है कि आप अपने माँ बाप को बहुत प्यार मोहब्बत से बताएं कि अगर आप किसी और जगह शादी करवाओगे और बाय चांस बाय चांस अगर आपका और उसका मेल नहीं बैठता और नोक झोंक होती है तो डाइवोर्स हो जाएगा, तो ज़िंदगियां बर्बाद हो जाएगी और ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी तो फिर माँ बाप कैसे रखेंगे, और माँ बाप के जाने के बाद बेटियों का होता कौन है, समझ आता है। और एक बार मम्मी को बहुत ध्यान से बिठाओ, जब भी ये चीज़ की बात करो मम्मी को बहुत मोहब्बत से बिठाओ कि ज़िंदगियां ऐसे नहीं करती ना मम्मी, वो लड़का जो मैंने पसंद किया वो अच्छा है, अगर शायद मे बी इन फ्यूचर कुछ होता है लड़ाई झगड़े तो मैं अपने अपनी पसंद के लड़के से जो होगा वो मैं खुद सॉल्व कर लूँगी, आपके घर तक नहीं आएगी। माना कि हालांकि बहुत सी चीज़ों में ये होता है कि पेरेंट्स शादी करवाते हैं तो लड़ाई होती है तो बच्चे क्या करते हैं, पेरेंट्स को बोलते हैं तुमने करवाया था ना, अब तुम ही झेलो। तो मैं माँ बापों को भी ये कहना चाहूँगी कि आप इस चीज़ का ख्याल रखें कि आपको फिर बाद में यही सब चीज़ें झेलनी पड़ती है। बच्चे रहते नहीं आजकल के, और बच्चे नहीं रहते आजकल के, उसके वो जानबूझ के वो सब होता रहता है। मैंने देखे हैं छोटी छोटी बच्चों के डाइवोर्स, सेवनटीन एटीन ईयर्स की बच्चों के निकाह हो तो जाते हैं लेकिन डाइवोर्स भी देखे। तो फ़िज़ा आपके लिए एक छोटी सी एडवाइस है कि आप अपनी अम्मी को ये बात शेयर करें और अपनी अम्मी को बात शेयर करने से पहले दो रकात शुक्राना की नमाज पढ़ के अल्लाह के आगे सजदे करके बाद में जाएं और बहुत मोहब्बत से मनाएं, मम्मी मान जाएंगे। नेक्स्ट किसकी कमेंट है वो भी देख लेते हैं हम। अनस खान की कमेंट है। अनस खान का एक मैसेज है कि शादी से पहले यहाँ पे आपको कमेंट दिखूँ, शादी से पहले मोहब्बत करना क्या सही है? मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊँ, शादी से पहले वैसे तो किसी भी गैर किसी भी गैर महरम, ना महरम से आप बात करते हो वो भी हराम है, एंड ये सब तो हराम ही है। लेकिन अगर मोहब्बत होती है और आप ये देख रहे हो कि मेरे को इसके साथ शादी करनी है, तो मैं एक एडवाइस दूंगी, छोटी सी एडवाइस, बहुत छोटी है, लेकिन आप लोगों के, आप लोगों का जो हराम रिलेशन है वो हलाल हो जाएगा। एक छोटी सी एडवाइस, आप अपने दो दोस्तों को बुलाएं और आप अपनी जो जो लड़की से मोहब्बत करते हैं वो लड़की को सामने रखें और वो दो लड़कों, दो लड़के लड़की जो भी दो गवाह रखें और आप उसे पूछ दे, पूछ लीजिए, मैंने तुझे मेरे निकाह में कबूल किया, तूने कबूल किया, बोलो कबूल है, हो गया निकाह, ये हलाल हो गया। तो यस, ये हलाल तरीका है। फिर फ्यूचर में क्या होगा पता है कि आपको एक दिल से रहेगा मैंने उससे निकाह किया है और ये निकाह हो गया आपका, ये दो लोगों ने सुन लिया, ये निकाह हो गया। तो हलाल ऐसे किया जा सकता है और मोहब्बत करना कोई हराम काम नहीं है। इस्लाम ने तो मोहब्बत करना ही सिखाया, हमारा इस्लाम आपस में बैर करना नहीं सिखाता। तो अनस, आपको आपका जवाब मिल गया है कि मोहब्बत करो बेशक, लेकिन हलाल कर लो तो तो फिर आपको बेशक आपकी शादी के लिए सब कुछ बहुत आसानी हो जाएगा। अल्लाह भी उसमें आ, मतलब अल्लाह भी उसमें राज़ी होंगे, इजीली हो जाएगा अगर आप ऐसे करोगे। तो मैं एडवाइस दूंगी सभी को कि अगर आप मोहब्बत में हो तो ये कर लो। देखो, अगर आप किसी को सामने वाले को बोलोगे ना कि मेरे को तेरे से शादी करनी, हलाल कर लेते हैं ऐसे, अगर वो हाँ बोलता है तो सच में आपसे मोहब्बत करता है, शादी करना चाहता है। और अगर वो ना बोलता है कि नहीं ऐसा हलाल नहीं करना है, ऐसे किसी को दो गवाह रख के नहीं बोलना है बोले, तो वो आपसे बाद में भी शादी नहीं करेगा। इस बात का ख्याल रखें। नेक्स्ट कमेंट किसकी देख लेते हैं। I am Faizan zero seven, इनका कमेंट है कि किसी लड़की को निकाह की नीयत से चाहो तो फिर क्या। चलिए फैज़ान, आपको एक छोटी सी मैं बात बता दूं, अगर आप किसी लड़की से मोहब्बत करते हो तो मैंने अभी पहले ही कमेंट में बता दिया कि आप आ, उसको मतलब वो हलाल कर लो, फिर ऑटोमेटिकली अल्लाह भी राज़ी हो जाएंगे, घर वाले भी राज़ी हो जाएंगे। तो ये आपके लिए एक सही रास्ता है। आ, किसी लड़की को निकाह की नीयत से चाहो तो निकाह ही कर लो। एंड मैं एक छोटी सी बात बताऊं, किसी की बच्चियों के दिल मत तोड़ो। मैं इस टॉपिक पे बहुत इमोशनल होती हूँ कि किसी की बेटियों का दिल तोड़ के आप अपने घर बसाने की कोशिश करते हो, नहीं, ऐसा मत करो। फैज़ान, आपको आपका जवाब मिल गया। किसी की किसी की बेटी से आप मोहब्बत करते हो तो आपको ये करना है कि आप हलाल कर लो, ठीक है। नेक्स्ट कमेंट किसकी है देख लेते हैं।
अच्छा तो ये कमेंट है सामी करके कोई, ये जो आप कमेंट देख रहे हो नीचे, उनका ये कहना है कि वो लड़का जैसे इतना चाहा, जिससे इतनी मोहब्बत की, मोहब्बत का दावा किया और मेरे को छोड़ के चला गया। एक बात बताऊं सामी, आप जो भी हो, लड़की है लड़का, मेरे को समझ नहीं आया लड़की हो या लड़का, एक छोटी सी बात बता दूं कि अगर आपको कोई छोड़ के गया ना, इसका अजर आपको कल क़यामत के दिन मिल जाएगा। दूसरी बात कि अगर आपके साथ किसी ने धोखा किया है तो अल्लाह उसका अजर देंगे। तीसरी बात कि आपको जो छोड़ के गया वो आपका था ही नहीं। जो आपका होता वो आपके लिए रुकता, जो आपका होता वो आपके लिए लड़ता, लेकिन आपको छोड़ के नहीं जाता। मोहब्बत में काफ़ी लोग यही चीज़ों से अभी गुजर रहे हैं कि अपना होता तो रुकता ना यार, अपना ही नहीं वो। चंद पैसों के लिए, चंद खूबसूरती के लिए लोग अपना इंसान छोड़ देते और ऐसे इंसान से मोहब्बत करने लग जाते हैं जिसके पास खूबसूरती पैसा है। तो खूबसूरती पैसा देख के अगर कोई जाता है तो यस, बेशक उससे मोहब्बत ये एवरीथिंग सब कुछ नहीं मिलने वाला। एक चीज़ का ख्याल रखें सामी, आप अगर कोई आपको छोड़ के गया ना, बस दुआ करे और नमाज़ों का साथ पकड़ ले, फिर देखे आपके साथ कोई हो या ना हो, आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उम्मीद है आपको आज का सेशन समझ मतलब बहुत अच्छा लगा होगा। मैंने कुछ लोगों के जवाब दिए हैं, नेक्स्ट वीडियो में भी हम देंगे। वीक में एक बार मैं सबके सवालों के जवाब दूंगी। तो यस, मैं इंस्टाग्राम पे भी टैग कर दूंगी ये चार लोगों के, एंड आप लोगों को समझ आया होगा, उम्मीद है समझ आया, नहीं आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताना, ये वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।